आप फरिश्ता का इतिहास पढ़िए। फरिश्ता ने जिस तरह से मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के संघर्ष का वर्णन किया है, जितने अपशब्द उसके कोश में थे सबका प्रयोग उसने मोहम्मद गोरी के खिलाफ कर दिया कि ऐसा मतलब धोखेबाज जैसा उसने पृथ्वीराज जैसे धर्मनिष्ठ राजा के साथ किया कि रात में बारह बजे उसने संधि की, संधि पर हस्ताक्षर किया और दोनों के बीच में तय हुआ कि मैं एक तेज घुड़सवार यहां से भेज रहा हूं गजनी अपने बड़े भाई के पास साथ पास, और मैं आपने जो कुछ कहा है मैं अपने भाई से निवेदन करूंगा कि आप जैसे सूरमा, आप जैसे दिलेर, आप जैसे आ, आप जैसे आ, जो है बहादुर, ऐसे व्यक्ति के साथ, राजा के साथ हमारी मित्रता होनी चाहिए। तो जब तक वहां से आधा आदेश आ नहीं जाता है, हमारी दोनों सेनाएं एक दोस्त की तरह आमने सामने रहेंगी। और इंशाअल्लाह यदि ये पूरा हो जाता है तो मैं प्रार्थना करूंगा आपसे कि आप मुल्तान तक का इलाका हमें छोड़ दीजिए, बाकी पूरे हिंदुस्तान पर आप अपनी बादशाहत कीजिए। साहब संधि हो गई, क्योंकि पृथ्वीराज के सामने भारतीय धर्मशास्त्र था कि युद्ध करने के पहले, निरीह प्राणियों की जान लेने से पहले संधि का प्रयत्न करना चाहिए। ये हमारी स्मृतियां कहती हैं, हमारा अर्थशास्त्र कहता है चाणक्य का। उस नियम के अनुसार पृथ्वीराज चौहान ने अपने धर्म का पालन किया और कहा कि पिछले साल तुम हमारी बहादुरी देख चुके हो कि चालीस कोस तक हमारी सेना ने तुम्हारा पीछा किया और आगे सरहिंद के आगे इतना बड़ा रेगिस्तान था कि तुम प्यासे मर जाते, एक भी आदमी तुम्हारा गजनी पहुंच नहीं सकता था। लेकिन जैसे ही मुझे लोगों ने बताया कि मेरी सेना पीछा कर रही है भागते हुए यवनों का, मैंने तुरंत अपने घुड़सवार यहां से भेजे कि तुरंत उनको लौटाओ, हमारा धर्मशास्त्र ये हमको आज्ञा नहीं देता है। और हमारे सारे घुड़सवार लौटाए। मुझे तुमसे युद्ध करने में कोई परेशानी नहीं है, हमारी सेना तुम देख रहे हो, लेकिन मुझे दुख इस बात का है कि जिन लोगों को तुमने सुरा सुंदरी और लूट के माल का लोभ दे करके जिन निरीह लोगों को, निरपराध लोगों को तुमने बहका करके तुम ले आए हो अपने साथ, वो बेचारे बेमौत मारे जाएंगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम सकुशल लौट जाओ और मैं भगवान एकलिंग की शपथ लेकर के कहता हूं कि हमारा एक भी सिपाही तुम्हारा पीछा नहीं करेगा, हम तुम्हें जाने देंगे। इसके बाद उसने संधि की और संधि करने के बाद जो है फरिश्ता कहता है उसके मन में तो काला चोर बैठा हुआ था, वो देख रहा था कि बड़ी सरलता से ये हमारी बातों में फंस रहा है। और जब पृथ्वीराज अपने सामंतों के साथ लौट गए और सारे स्कंधावार में, सारे तंबू में नाच गाना होने लगा राजपूती सेना में। तो इधर इसने सारी रात कवायद की और सारे सैनिकों को इकट्ठा करके सबको तैयारी कराता रहा। और लिखता है फरिश्ता कि ठीक चार बजे रात जब इक्के दुक्के राजपूत सिपाही नेचर्स काल के लिए बाहर निकल रहे थे, कुछ लोग बैठ करके कुछ अपना भजन गा रहे थे, ये कर रहे थे, ये एकदम वज्रपात की तरह तीन तरफ से टूट पड़ा उनके ऊपर। केवल एक दिशा को छोड़कर, दिल्ली वाली दिशा छोड़कर बाकी तीन दिशाओं से वो टूट पड़ा। और फरिश्ता लिखता है कि पृथ्वीराज की लगभग दो तिहाई सेना सोते ही सोते गाजर मूली की तरह काट दी गई। इतना बड़ा धोखेबाज, इतना बड़ा जो है, हा? और वचन का कच्चा, और इस प्रकार का वो व्यक्ति था। कहा पृथ्वीराज के साथ बहुत बड़ा अन्याय उसने किया, जिसने एक साल पहले वो चाहता तो एक भी व्यक्ति यहां से बच के नहीं जा सकता था, उसके साथ उसने ये व्यवहार किया।